हे गाइस, जय हिंद। स्वागत है आपका Agri Mantra यूट्यूब चैनल पर और मैं हूं आपका दोस्त संजय विश्वकर्मा। इस वीडियो में हम बात करेंगे AFO Special Series के पार्ट नंबर सेवन के बारे में। अभी तक छः पार्ट हो चुके हैं AFO Special Series के। तो जिन स्टूडेंट्स ने पुराने वीडियोस को नहीं देखा है, चैनल पर जाके आप उन सभी वीडियोस को देखिएगा। वो सारी वीडियो, सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम के हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। अब की बार AFO पार, जी हाँ, पार्ट सेवन जिसमें हम टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन जानेंगे जो कि आपके IBPS AFO exam के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो वीडियो के साथ आखिरी तक बने रहिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। सबसे पहले हम बात करें प्रीवियस पार्ट में पूछे गए क्वेश्चन के सही आंसर के बारे में। क्वेश्चन है ripe banana content percentage sugar, यानी कि जो पका हुआ केला होता है उसमें कितने प्रतिशत शुगर होती है, तो 27% शुगर होती है, जो कि आपको याद रखना है। काफ़ी अच्छा ये क्वेश्चन यहाँ पर है। अब बात करें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की। देखिए, अभी हमने छः पार्ट कंप्लीट किए हैं, तीन पार्ट में हॉर्टिकल्चर कवर किया है, तीन से चार पार्ट में। बाकी के जो दो पार्ट हैं जिसमें हमने एग्रोनॉमी यानी IBPS AFO में एग्रोनॉमी में जो क्वेश्चन आए हुए हैं उनको कवर किया है। अभी यहाँ से हम जो है सॉइल साइंस से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को उठाए हैं जो कि आपके IBPS AFO में पूछे गए हैं। उसके बाद फिर हम सब्जेक्ट वाइज के बाद फिर सब सब्जेक्ट को मिक्स करके भी आगे सीरीज लाएंगे। तो वीडियो के साथ बने रहिएगा, बहुत कुछ आपको यहाँ पर जानने को मिलने वाला है। क्वेश्चन है crop rotation is suggested against, यानी कि जो क्रॉप रोटेशन, रोटेशन को किसके अगेंस्ट में सजेस्ट किया जाता है, किस समस्या के कारण क्रॉप रोटेशन को सजेस्ट करना सबसे बढ़िया माना जाता है। तो जो सॉइल बॉर्न डिसीज़ होती है उसके लिए सजेस्ट किया जाता है। IBPS AFO 2015 में आया हुआ क्वेश्चन है, आपको इसको याद रखना है। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर सेकंड की, how many elements are essential for the growth and development of the plants, यानी कि ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए कितने एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स चाहिए, तो सत्रह, ठीक है, टोटल सत्रह। अगर अर्नान और स्टाउट के हिसाब से पूछता तो सोलह, और लेटेस्ट कौन सा ऐड हुआ है तो निकिल जो है वो लेटेस्ट ऐड हुआ है सत्रहवें एलिमेंट के रूप में, यानी कि सत्रह टोटल जो है एलिमेंट्स रिक्वायर होते हैं growth and development of plants. इसके बाद आगे हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड की। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड में बात हो रही है microbial conversion of nitrate into chemical nitrogen is called, तो इसको जो है डीनाइट्रिफिकेशन प्रोसेस के नाम से जाना जाता है। और सर ये आपके AFO के एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है जो कि आपको याद रखना है। इसके अलावा बात करेंगे आगे क्वेश्चन नंबर फोर की, which of the following micro organism grows well in waterlogged soil. अगर जलमग्न स्थिति है सॉइल के अंदर तो कौन सा जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो सबसे ज़्यादा ग्रो करेगा, वो आपका एजेटोबैक्टर है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन AFO 2015 में आया हुआ क्वेश्चन।
याद रखना है। इसके अलावा बात करें क्वेश्चन नंबर पाँच की, तो यहाँ पर बात हो रही है which fertiliser known as Kisan Khad. किसान खाद के नाम से कौन से फर्टिलाइज़र को जानते हैं? तो आप सब लोग जानते हैं कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट को किसान खाद या फिर सोना खाद के नाम से भी जानते हैं या सोना के नाम से भी जानते हैं। ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी सिक्स परसेंट इसमें जो है नाइट्रोजन पाई जाती है, जो कि आपको याद रखना है। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर छः, nitrification is a process. Nitrification कैसी प्रोसेस है? तो ये ऑक्सीडेशन टाइप की प्रोसेस है, जो कि आपको इसको याद रखना है। इसके अलावा बात करेंगे question number seven, which of the following crop is more responsive to zinc application, यानी कि जिंक की एप्लीकेशन सबसे ज़्यादा कौन सी क्रॉप में दी जाएगी? आप सब लोग जानते हैं खैरा रोग जो है आपका धान में सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है और, और भी जिंक की जो है समस्या धान में ही देखने को मिलती है, इसलिए पैडी जो है यहाँ पर यानी राइस यहाँ पर राइट आंसर होगा। और सर क्वेश्चन एग्जाम में AFO में आया हुआ है। आगे बात करें pH of alkaline soil. Alkaline soil का पीएच कितना होता है? आठ। और ये लगातार दो साल जो है टू ईयर ये जो सेम क्वेश्चन रिपीट किया गया है IBPS AFO में, तो आपको इसको याद रखना है। क्वेश्चन का आंसर है आठ, जो कि आपको याद रखना है। सेम क्वेश्चन सेम ऑप्शन दो साल रिपीट किया गया है, आपको इसको याद रखना है। आगे बात करें, फॉर्मूला पूछ रहा है जिप्सम का, तो C A S O four dot two H T O जो है जिप्सम का फॉर्मूला होता है, तो ये आपको याद रखना है। IBPS AFO में आया हुआ क्वेश्चन है। फिर उसके बाद आगे बात करें क्वेश्चन नंबर दस की, force responsible for retention of soil water. मिट्टी के अंदर पानी को रोकने के लिए कोई ना कोई बल फोर्स यहाँ पर काम करता है, जो कोहेशन फोर्स होता है वो यहाँ पर काम करता है। AFO में पूछा गया क्वेश्चन, ये टॉपिक आपके एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट है। ये सीरीज़ लाने का मकसद यही है कि आपको सब्जेक्ट के उस टॉपिक की जानकारी हो जाए कि सॉइल साइंस के इस टॉपिक से जो है एग्जाम में काफ़ी अच्छे क्वेश्चन आए हैं, तो आपको उस टॉपिक को और अच्छे से तैयार कर लेना है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, which of the following manure is consider as biofertilizer. Biofertilizer किसको कहते हैं? तो बीजीए ब्लू ग्रीन एल्गी या फिर नील हरित शैवाल जिसको हम कहते हैं, ये बीजीए है। ये बायो फर्टिलाइजर के रूप में इसको लिया जाता है, जो कि आपको याद रखना है, AFO में आया है। बात करें क्वेश्चन नंबर बारह, the movement and filtration of water through soils and permeable rock is term as, तो ये जो है परकोलेशन की डेफिनेशन है। IBPS AFO 2016 में क्वेश्चन आया हुआ है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपको याद रखना है। फिर आगे बात करेंगे symptom of which nutrient deficiency appear first on older leaves and then advance up the stem to younger leaves, यानी कि ओल्डर लीव्स से पे सबसे पहले अपनी कमी के लक्षण जो है प्रकट करता है। तो ये जो है नाइट्रोजन की डिफिशियंसी का ही आ, सबसे मेन सिम्टम है जो कि आपको याद रखना है। AFO में आया हुआ क्वेश्चन है। नाइट्रोजन क्या करता है? पौधों की पत्तियों को यानी प्लांट्स की जो लीव्स होती हैं उनको ग्रीन कलर, हरा रंग प्रदान करने का काम करता है। प्रोटीन सिंथेसिस में भी नाइट्रोजन काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है और ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में भी नाइट्रोजन काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है।
आगे बात करेंगे little leaf in mango and cashew is due to deficiency of, तो जो आम की छोटी पत्ती और केश्यू की भी जो है छोटी पत्ती वो है किसकी समस्या, मतलब किस पोषक तत्व की कमी के कारण होता है, तो जिंक के कारण ये होता है। और आपको ये याद रखना है जिंक जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा। इसके अलावा the publisher of Indian journal of fertiliser, इसका जो पब्लिशर पूछा गया है तो एफ ए आई जो है राइट आंसर है। AFO में आया हुआ क्वेश्चन है जो कि आपको यहाँ पर याद रखना है। आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सोलह की, dieback in citrus and cracking of apple, यानी कि सिट्रस में डाईबैक और एप्पल में क्रैकिंग किसकी पोषक तत्व की कमी के कारण जो है पूछा गया है, तो बोरोन की कमी के कारण ये हुआ है। और ये आपको याद रखना है क्योंकि ये आपके I B P S A F O में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। इसके अलावा बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सत्रह की, conversion factor for conservation of organic carbon to organic matter, जिसको बेमलिन फैक्टर के नाम से भी जानते हैं, one point seven two five जो होता है इसका वैल्यू होता है one point seven two five Bemlin factor, answer D यहाँ पर होगा। और सर एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है जिसको आपको याद रखना है। फिर आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर अठारह, which nutrients deficiency is responsible for little leaf in mango and mottle leaf of citrus. Little leaf of mango ये अभी प्रीवियस निकला है जो कि जिंक की कमी के कारण होता है, और मोटल लीफ ऑफ सिट्रस ये भी जो है आपका जिंक की कमी के कारण होता है। लगातार दो साल ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है जो कि आपको याद रखना है। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर उन्नीस की, which of the following is not a micronutrient, निम्नलिखित में से कौन जो है वो सूक्ष्म पोषक तत्व की श्रेणी में नहीं आएगा, तो जिंक, मैग्नीज और कॉपर जो है सूक्ष्म पोषक तत्व की श्रेणी में आता है। नाइट्रोजन जो है वो माइक्रो की जगह मैक्रो न्यूट्रिएंट्स में आता है, मुख्य पोषक तत्व की श्रेणी में आता है, इसलिए ये जो है यहाँ पर आंसर हो जाएगा। नोट पूछा है यानी कि इनमें से कौन सा नहीं होगा। बात करें क्वेश्चन नंबर बीस, which soil is maximum in hill and Gangetic plains, तो लेटराइटिक सॉइल है वो ज़्यादा पाई जाती है। Sir I B P S A F O में आया हुआ क्वेश्चन है और ये जो है आपको याद रखना है। तो बातों बातों में टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस को हमने जान लिया है। ये कंप्लीट वीडियो का पीडीएफ आपको हमारे एंड्रॉयड एप्लीकेशन Agri Mantra पर मिल जाएगा, जिसको आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। क्वेश्चन नंबर वन से लेके क्वेश्चन नंबर बीस तक, ट्वेंटी तक सारे क्वेश्चन IBPS AFO में आए हुए हैं। इस वीडियो, इस सीरीज़ का लाने का मतलब अभी यह है कि आपको उस सब्जेक्ट का इंपॉर्टेंस पता होना चाहिए अगर आप IBPS AFO की तैयारी कर रहे हैं तो। अब बात करेंगे क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। Raceme type inflorescence found in, जो रीसेम टाइप की इन्फ्लोरेसेंस होती है वो किसमें मिलती है? कोल क्रॉप में, कुकरबिट में, रेडिश में या फिर ऑल ऑफ दीज। सही जवाब आपको बताना है कमेंट सेक्शन में। राइट आंसर नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और क्वेश्चंस कैसे लगे आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।